Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी बहुत ही मज़ेदार sarson ka saag की रेसिपी, जो कि मैं अपने स्टाइल में बनाऊंगी। हर किसी का वे अलग होता है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ऑयल रख के उसमें हरा लहसुन जो है ना ऐड कर दिया था और मैं इसमें दो बार तड़का लगाती हूँ। लाइक अभी भी ये तड़का ही प्रिपेयर हो रहा है और एक जो है ना मैं लास्ट में इसको तड़का लगाऊंगी, वो भी लहसुन का ही होगा। ठीक है जी, यहाँ पर हम इसको ब्राउन करेंगे। और ये साग मुझे मेरी अम्मी ने दे दिया था बॉयल करके और इस तरह से मतलब बिल्कुल सारा काम करके उन्होंने मुझे दे दिया है। मैंने सिर्फ इसको बनाकर खाना है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं टमाटोज़ डाल रही हूँ। अपने हिसाब से मैं थोड़ा सा ज़्यादा डालती हूँ क्योंकि हमें ये साग जो है ना खट्टा खट्टा सा पसंद है। ठीक है, कभी कभी ना मैं इसमें थोड़ा सा प्याज भी ऐड कर देती हूँ, वो मैंने नहीं किया है। और यहाँ पर अभी मैं सॉल्ट और रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, बस इसके यही मसाले हैं। क्योंकि साग में एक अपना बहुत अच्छा सा टेस्ट होता है तो इसको ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर इसके टमाटो को अच्छे से हम बना लेंगे जब ऑयल सेपरेट होने लगेगा। तो यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा सा ये टमाटो और जो है ना प्याज का पेस्ट मैंने बना कर रखा है, वो मैंने इसमें दो चम्मच ऐड कर दिया है। ठीक है जी, अभी ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड करें चाहें तो ना करें। और ये ग्रीन चिलीज़ है वही हैं जो मैंने आपको स्टोर करना सिखाया हुआ है। और इनको अब मैं अच्छे से कुक करूँगी। वैसे तो ये जो है ना जो पेस्ट मैंने ऐड किया है वो फुली कुक था, तो उसको ज़्यादा कुकिंग की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, अब बारी है इसमें साग ऐड करने की। मैंने थोड़ा सा बचा के रखा है कि मैं दोबारा बना लूँगी, तो जितना मुझे सही लगा उतना मैंने ले लिया है। और अभी मैं इसको थोड़ा सा भूनूँगी और उसके बाद क्या करूँगी कि मैं इसमें पानी डालकर ना इसको थोड़ी देर के लिए पकने के लिए छोड़ दूँगी। अच्छा जी, जब तक मैं साग को भून लूँ तब तक आप क्या करें कि मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। ठीक है जी, यहाँ पर साग ओके हो गया है। अभी मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। वैसे तो ये फुली बॉइल्ड था, अच्छे से गला हुआ था, लेकिन क्योंकि हम फ्रीज़ कर देते हैं इसको तो इसको फिर से थोड़ा सा जोश दिलाना भी ज़रूरी होता है। इससे क्या होगा कि ये ब्लेंड बहुत ही अच्छे से हो जाएगा क्योंकि ये ब्लेंडेड नहीं था। ठीक है, ये सिर्फ बॉयल किया हुआ था। और अभी इसको कुछ टाइम पकने देंगे। ठीक है जी, अभी ये पक चुका था तो अभी बारी है इसमें गोटा चलाने की। आप चाहें तो मिक्सी से भी कर लें। इसको जो है ना अभी ग्राइंड करना है, हमने जैसे भी करना है बस कर ले। और इसको मैंने फिर से कवर कर दिया था पाँच मिनट के लिए और इसको फिर से मैंने गोटा लगा के ना अच्छे से इसको मैश कर दिया था जितना मैं कर सकी थी। वैसे तो जितने करते जाए ना उतना कम लगता है। ठीक है जी, अभी ये फाइनली ओके हो गया है बिल्कुल, क्योंकि अभी बहुत सारा गाढ़ा है ना, तो अभी मैं फिर से इसको हल्का सा भून के फिर से इसमें पानी ऐड कर दूँगी, क्योंकि थोड़ा सा मैं इसकी क्वांटिटी जो है ना पतली रखूँगी।
अभी वो आप पे डिपेंड है कि आप ज़्यादा गाढ़ा साग खाना पसंद करते हैं या थोड़ा सा हल्का। तो चलें जी, इसको मैंने एक जोश दिलाकर साइड पे कर लिया था और यहाँ पर मैं लहसुन का तड़का लगा रही थी। लहसुन थोड़ा सा कम है क्योंकि यही पड़ा हुआ था। ठीक है जी, अभी इसका तड़का हमने प्रिपेयर कर लिया है और एंड में मैंने इसमें थोड़ी सी रेड चिली पाउडर ऐड कर दिया था, उससे कलर बहुत अच्छा आ जाता है ऑयल का और बाद में सालन का भी ऑब्वियसली। तो चलें जी, हम इसको तड़का लगाते हैं और इन्जॉय करेंगे अपना मज़ेदार सा साग। Hope you like my video, hope you like the recipe. Thank you so much for watching. Goodbye.